हेलो प्यारे बच्चों, कक्षा 7 गणित की प्रश्नावली 12.1 में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज हम करेंगे प्रश्नावली 12.1। तो आइए प्रश्न संख्या 1 से शुरुआत करते हैं। प्रश्न संख्या 1 है, निम्नलिखित स्थितियों में चरों, अचरों और एक अंक गणितीय क्रियाओं का प्रयोग करते हुए बीजीय व्यंजक ज्ञात कीजिए या बीजीय व्यंजक प्राप्त कीजिए। पहला पार्ट है संख्या y में से z को घटाना। इसी प्रकार सेकंड पार्ट है संख्याओं x और y के को योग का आधा। इस तरह से यहाँ पर हमें 8 भाग दिए हुए हैं। एक एक करके हम सभी भागों को बीजीय व्यंजक के रूप में लिखेंगे। पहला पार्ट है संख्या y में से z को घटाना। तो संख्या हमने y ली, उसमें से हम घटाएंगे z को, तो यही हमारा हो जाएगा बीजीय व्यंजक। दूसरा पार्ट है संख्याओं x और y के योग का आधा। सेकंड पार्ट है संख्याओं x और y के योग का, दोनों का जोड़, उसका आधा यानी बटे दो, ये हमारा सेकंड पार्ट हो जाएगा। थर्ड पार्ट है संख्या z को स्वयं उससे गुणा किया जाता है। संख्या z है इसको गुणा किया जाता है स्वयं, यानी उसी से गुणा, z को z से गुणा किया जाता है, तो ये बीजीय व्यंजक हो जाएगा। चौथा है संख्याओं p और q के गुणनफल का एक चौथाई, p और q का गुणनफल यानी गुणा और इसका एक चौथाई यानी 4 से भाग, तो ये हो जाएगा हमारा चौथा पार्ट। यहाँ पर आप इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर सकते हैं, लिखना चाहो तो इसको हम बाहर ले सकते हैं, यानी एक बटा दो एक्स जमा वाई ऐसे लिख सकते हैं। जेड गुना जेड को हम लिख सकते हैं जेड का वर्ग। यहाँ पर हमारे पास 4 है तो हम एक बटा चार को बाहर ले लेंगे, गुणा पी गुणा क्यू पी क्यू, इस तरह से भी हम इनको लिख सकते हैं। पांचवा पार्ट है दोनों संख्याओं x और y के वर्गों को जोड़ा जाता है। दो संख्या हमारे पास x और y हैं, इनके वर्गों को, दोनों का हमने वर्ग किया और दोनों को जोड़ दिया, ये हो जाएगा हमारे पास फिफ्थ पार्ट। छठा पार्ट है संख्याओं m और n के गुणनफल के 3 गुने में संख्या 5 को जोड़ना। पहले हम संख्या m और एन का क्या करेंगे, गुणनफल m गुणा एन, इसका फिर तीन गुणा यानी तीन से गुणा, फिर उसके बाद संख्या पाँच जोड़ना जमा पाँच, ये हो जाएगा तीन एम एन जमा पाँच। दस में से संख्याओं y और z के गुणनफल को घटाना, तो दस में से हम घटाएंगे y और z का गुणनफल यानी गुणा, ये हो जाएगा दस घटा वाई जेड। तो सातवां पार्ट हो जाएगा दस घटा वाई जेड। इसके बाद आठवां पार्ट है संख्याओं ए और बी के गुणनफल में से संख्याओं ए और बी का गुणनफल यानी गुणा, उसमें से उनके योग को घटाना, इसमें से घटाएंगे इन दोनों का योग, ए और बी का योग, तो ये हमारे पास हो जाएगा ए गुणा बी ए बी घटा ए घटा बी, बाहर माइनस का निशान है, अंदर के निशान बदल जाएंगे, तो ये हमारा आंसर होगा। प्रश्न संख्या दो है, निम्नलिखित व्यंजकों में पदों और उनके गुणनखंडों को छांटिए, पदों और उनके गुणनखंडों को पेड़ आरेखों द्वारा भी दर्शाइए। बच्चों यहाँ पर हमें व्यंजक दिया हो, उसके अंदर हमें पदों को अलग करना है, फिर उन पदों के हमें गुणनखंड बताने हैं और उनको पेड़ आरेख के द्वारा भी दर्शाना है। इसका ये पार्ट है x घटा तीन, यहाँ पर इसको हम इस तरह दर्शाएंगे। पहला पद इसका x है, दूसरा पद घटा के तीन है। इसी प्रकार एक जमा x जमा x की दो, पहला पद होगा एक, दूसरा पद x और तीसरा पद x की दो। अब x की दो गुणनखंड हो जाएंगे हमारे पास x और x। इसी प्रकार है y घटा y की तीन, पहला पद होगा इसका y, दूसरा पद होगा घटा के y की तीन, घटा y की तीन के गुणनखंड लिखेंगे हम, एक हो जाएगा घटा का एक, y y y। D part है पाँच एक्स वाई की दो जमा सात एक्स की दो वाई, पहला पद होगा पाँच एक्स वाई की दो, दूसरा पद होगा सात एक्स की दो वाई। इसके गुणनखंड करेंगे हम, एक हो जाएगा पाँच, एक एक्स और दो बार वाई। यहाँ पर भी पहला सात, एक गुणनखंड हो जाएगा हमारे पास x दो बार और एक हो जाएगा गुणनखंड y। इस तरह से इसको हम लिख सकते हैं। अगला पार्ट है ई पार्ट है घटा ए बी जमा दो बी की दो घटा तीन ए की दो। तो पहले इसका हम पेड़ आरेख बनाएंगे। तो इसको पेड़ आरेख क्यों बोलते हैं? क्योंकि पेड़ के अंदर टहनियाँ होती हैं बहुत सी, तो इसके अंदर हम टहनियाँ निकाल दी हमने बहुत सी, तो इसको हम पेड़ आरेख बोलते हैं। पहला पद है इसका घटा के ए बी, दूसरा पद है दो बी की दो, तीसरा पद है घटा तीन ए की दो। अब इसके गुणनखंड क्या हो जाएंगे? एक तो होगा घटा का एक ए और बी, क्योंकि घटा साथ में है तो घटा का एक ए और बी। इसके गुणनखंड हो जाएंगे दो, बी दो बार है तो बी और बी। इसके गुणनखंड होंगे घटा का तीन ए और फिर ए, क्योंकि ए का वर्ग है तो ए दो बार आएगा। तो बच्चों इस तरह से हम इनके पदों को छांट सकते हैं, उनके गुणनखंड लिख सकते हैं पेड़ आरेख के द्वारा। क्वेश्चन नंबर दो का सेकंड पार्ट है, नीचे दिए व्यंजकों में पदों और गुणनखंडों को छांटिए। हमारे व्यंजक दिए हुए हैं, हमें उसके अंदर से पद को और गुणनखंड को छांटना है। पहला पार्ट ए है माइनस चार एक्स जमा पाँच, तो यहाँ पर हमारे पास पहला पद हो जाएगा चार एक्स, दूसरा पद होगा पाँच। तो घटा के चार एक्स का जो गुणनखंड होगा वो हो जाएगा घटा के चार और एक्स, पाँच का गुणनखंड हमारे पास हो जाएगा सिर्फ पाँच। बी है माइनस चार एक्स जमा पाँच वाई, पहला पद होगा माइनस चार एक्स, दूसरा पद होगा पाँच वाई। तो माइनस चार एक्स के गुणनखंड हो जाएंगे माइनस चार और एक्स, पाँच वाई के हो जाएंगे पाँच और वाई। सी है पाँच वाई जमा तीन वाई की दो, पहला पद पाँच वाई, दूसरा पद तीन वाई की दो, पाँच वाई के गुणनखंड हो जाएंगे पाँच और वाई, तीन वाई के दो के गुणनखंड हो जाएंगे तीन वाई और वाई दो बार, क्योंकि वाई का वर्ग है। डी पार्ट है एक्स वाई जमा दो एक्स की दो वाई की दो, पहला पद होगा एक्स वाई, दूसरा दो एक्स की दो वाई की दो, एक्स वाई के गुणनखंड हो जाएंगे एक्स और वाई, दो एक्स की दो वाई की दो के गुणनखंड होंगे दो एक्स, एक्स दो बार वाई वाई।
ई पार्ट है पी क्यू जमा क्यू, तो इसका पद पहला हो जाएगा पी क्यू, दूसरा होगा क्यू, दो पद। पी क्यू के गुणनखंड हो जाएंगे पी और क्यू, और क्यू का सिर्फ क्यू गुणनखंड हो जाएगा। अगला है एक दशमलव दो ए बी घटा दो दशमलव चार बी जमा तीन दशमलव छः ए। पहला पद होगा एक दशमलव दो ए बी, दूसरा पद होगा घटा के दो दशमलव चार बी, तीसरा पद होगा तीन दशमलव छः ए। इसके गुणनखंड हो जाएंगे एक दशमलव दो ए और बी। इसके गुणनखंड हो जाएंगे घटा के दो दशमलव चार और बी। इसके गुणनखंड होंगे तीन दशमलव छः और ए। तो इस प्रकार इनके गुणनखंडों को हम और पदों को अलग अलग छांट सकते हैं। जी पार्ट है तीन बटा चार एक्स जमा एक बटा चार, तो पद हमारे पास पहला हो जाएगा तीन बटा चार एक्स और दूसरा होगा एक बटा चार। तीन बटा चार एक्स के गुणनखंड हो जाएंगे हमारे पास तीन बटा चार और एक्स। एक बटा चार के गुणनखंड हो जाएंगे एक बटा चार। अगला है जीरो दशमलव एक पी की दो जमा जीरो दशमलव दो क्यू की दो, तो पहला पद हमारे पास होगा जीरो दशमलव एक पी की दो, दूसरा होगा जीरो दशमलव दो क्यू की दो। इस पद के गुणनखंड हो जाएंगे जीरो दशमलव एक पी और पी दो बार। इसके गुणनखंड हो जाएंगे जीरो दशमलव दो क्यू और क्यू दो बार, क्योंकि क्यू का वर्ग है। तो बच्चों इस प्रकार से हम इस प्रश्न को हल कर सकते हैं।